नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 22 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज शाम की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले न्यूज़ जो है आपके सामने देख सकते हैं कि एचपीयू शिमला पीजी में दाखिले के लिए यूजी और प्रवेश परीक्षा का की जो है मेरिट का रखा विकल्प। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने यूजी डिग्री कोर्स की अंतिम वर्ष की परीक्षाओं पर फैसला न होने के बावजूद पीजी में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन की मांग जो ऑनलाइन आवेदन जो है मांग लिए हैं। कोरोना महामारी से बने हालात और लगातार बढ़ रहे मामलों और पिछले सत्र में मेरिट आधार पर प्रवेश दिए जाने पर न्यायालय से लगी फटकार को ध्यान में रखकर ही इस बार पीजी प्रवेश का शेड्यूल जारी किया है। इस बार विश्वविद्यालय ने प्रवेश परीक्षा के प्राप्तांक की मेरिट आधार पर और यूजी की मेरिट के आधार पर प्रवेश के दोनों विकल्प विकल्प जो है खुले रखे हैं। कोरोना से बिगड़े हालात और कर्फ्यू लॉकडाउन की संभावनाओं को देखते हुए प्रवेश परीक्षा करवाने या न करवाने पर फिलहाल फैसला नहीं लिया है। पीजी में प्रवेश को आवेदन के जो है जारी अधिसूचना में अधिष्ठाता अध्ययन ने साफ किया है कि प्रवेश परीक्षा आधिकारिक पीजी कोर्स में प्रवेश प्रवेश जो है कैसे होगा, इस पर आने वाले समय में स्थिति को देखते हुए ही फैसला लिया जाएगा। इससे साफ है कि यदि कोरोना के कारण प्रवेश परीक्षा करवाना संभव नहीं हुआ तो विश्वविद्यालय क्वालिफाइंग एग्जाम की मेरिट के आधार पर मानकर कोर्स में प्रवेश देने का फैसला ले सकता है। प्रवेश परीक्षा का होना तय नहीं, फिर भी चुकानी होगी पूरी आवेदन फीस। तो पीजी कोर्स में प्रवेश परीक्षा हो पाएगी या नहीं, या फिलहाल तय नहीं है, लेकिन छात्रों को ऑनलाइन आवेदन फीस पूरी चुकानी होगी। अब सवाल यह है कि प्रवेश परीक्षा ना करवाई गई तो क्या छात्रों से एकत्र होने वाली करोड़ों की आवेदन फीस वापस होगी या बीते सत्र की तरह या विश्वविद्यालय के खाते में ही चली जाएगी। तो दोस्तों, अगली न्यूज़ आपके सामने कि ब्लास्टिंग से गिरा पहाड़, होली घाटी को जोड़ने वाले पुल पर गिरा मलबा, प्रशासन का यह दावा। तो हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट चंबा भरमौर से न्यूज़ है कि होली मार्ग पर चल रहे चौड़ाई के कार्य में की ब्लास्टिंग के बाद जो है अचानक पहाड़ का एक बड़ा हिस्सा गिर गया। इसकी जद में आकर होली घाटी को जोड़ने वाले पुल का एक हिस्से पर जो है मलबा आ गिरा है। हालांकि एडीएम भरमौर का कहना है कि पुल को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। उपमंडलीय प्रशासन का दावा है कि दोपहर दो बजे तक सड़क यातायात के लिए बहाल कर दिया जाएगा। अगली न्यूज़ आपकी कि सीएम जयराम बोले, अभी और बढ़ सकते हैं कोरोना के मामले, दूसरी लहर का पीक आना बाकी।
मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने जो है शनिवार को शिमला के पीटर हॉफ से होम आइसोलेशन किट और कोविड केयर मोबाइल ऐप का जो है लोकार्पण किया। उन्होंने कहा कि होम आइसोलेशन किट कोरोना मरीजों का हौसला बढ़ाने के लिए दी जा रही है। विधायक इन किटों को उन सभी मरीजों तक पहुंचाएँ जो घर में इलाज कर रहे हैं, अस्पतालों से जो स्वस्थ होकर जा रहे हैं उन तक भी विधायक इस किट को पहुंचाएँगे। इसमें जो है बुकलेट, थर्मामीटर, मास्क, दवाएँ, मार्गदर्शक पुस्तिका, आयुर्वेद और विटामिन आदि की दवाएँ हैं। सीएम ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर का पीक आना अभी बाकी है, मामले और बढ़ सकते हैं, हम इसकी आशंका से इनकार नहीं कर सकते। अगली न्यूज़ आपकी कि नेर चौक कोविड अस्पताल में 24 साल की युवती सहित छः और कोरोना संक्रमितों की मौत। तो हिमाचल प्रदेश के डेडिकेटेड कोविड अस्पताल नेर चौक में छः और कोरोना संक्रमितों की मौत हो गई। इनमें से एक कुल्लू और पाँच मंडी जिले के रहने वाले थे। दो लोगों की मौत शुक्रवार रात को हुई, जबकि चार लोगों ने यहां आज दम तोड़ा है। मंडी जिले के बलद्वाड़ा तहसील क्षेत्र की 24 वर्षीय युवती और भांबला क्षेत्र के इकसठ वर्षीय व्यक्ति ने यहाँ पिछले कल रात को दम तोड़ा है। अस्पताल में आज जोगिंदर नगर के पुट क्षेत्र के बावन वर्षीय व्यक्ति, जोगिंदर नगर के ही हराबाग क्षेत्र के सत्तर वर्षीय व्यक्ति, बल्ह के ढाबण क्षेत्र के उनचास वर्षीय व्यक्ति और कुल्लू जिला की सदर तहसील क्षेत्र के साठ वर्षीय महिला की आज यहाँ मौत हुई है। नेर चौक मेडिकल कॉलेज के एमएस डॉक्टर जीवानंद चौहान ने खबर की पुष्टि की है। अगली न्यूज़ आपकी कि ऊना में मर्डर, देहला गांव में दो सगे भाइयों ने पीट पीट कर मार डाला प्रवासी मजदूर। तो जिला ऊना के देहला गांव में प्रवासी मजदूर की पीट पीट कर जो है हत्या किए जाने का का जो है सनसनीखेज मामला सामने आया है। हत्या का आरोप जो है दो सगे भाइयों पर लगा है। मृतक की पहचान बिहार के पूर्णिया जिले के दुबशी गांव निवासी बीरबल महतो के रूप में की गई। मृतक गांव देहला में किराए के मकान में रहता था, जबकि हत्या आरोपियों की पहचान बिहार के ही पूर्णिया निवासी अजय कुमार और विजय कुमार के रूप में हुई है। अगली न्यूज़ आपकी कि बच्चों को बांट दिया एक्सपायरी डेट का न्यूट्रिशन, विभाग में मचा हड़कंप। तो कोरोना महामारी की दूसरी लहर के बीच बच्चों के लिए जो है एक्सपायरी डेट न्यूट्रिशन बांटने का मामला प्रकाश में आया है। मामले की सूचना मिलते ही विभाग में हड़कंप मच गया है। बताया जा रहा है कि बीते दिनों ही यह राशन बांटा गया और अभिभावकों ने जब राशन में अंकित तिथि देखी तो वह हैरान रह गए। न्यूट्रिशन के पैकेट पर तिथि 9 जुलाई 2020 की है। इस तिथि से आगामी छः माह तक इसका प्रयोग किया जा सकता है। इसके बाद इसे एक्सपायरी डेट घोषित कर दिया जाता है, लेकिन विभाग की ओर से इस राशन को वितरित कर दिया गया। गनीमत यह रही कि लोगों ने इस पैकेट की तिथि को देख लिया। अगली न्यूज़ आपकी कि पूर्व मंत्री जीएस बाली के शिमला में लगे होर्डिंग फाड़े। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं। आगे बताया है कि कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री जीएस बाली के शिमला में लगे होर्डिंग फाड़ दिए गए। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पार्टी के एक गुट को शिमला में लगे ये पोस्टर खटक रहे थे। गौरतलब है कि हिमाचल कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला ने हाल ही में कोविड प्रभावित लोगों को राहत देने के लिए जीएस बाली की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया था। इस समिति ने कोरोना के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए हर माह दो हज़ार रुपये देने की घोषणा की थी। इसके साथ ही जीएस बाली की कई होर्डिंग शिमला में लगाए गए। पुराने बस स्टैंड और पार्टी कार्यालय राजीव भवन में भी यह होर्डिंग लगाए गए थे। बताया जा रहा है कि शुक्रवार देर रात दो बजे ये होर्डिंग फाड़ दिए गए। इस घटना से कांग्रेस के भीतर चर्चाओं का दौर गर्म है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप राठौर का अभी तक इस पर कोई बयान नहीं आया है। अगली न्यूज़ आपकी कि ड्यूटी पर सीआरपीएफ जवान ने की आत्महत्या, 10 तारीख को छुट्टी काटकर ज्वाइन की थी नौकरी। तो नेर चौक से न्यूज़ है कि बल्ह उपमंडल के गलमा के पास कोटलू गाँव के सीआरपीएफ के जवान तेजवंत सिंह का आज उनके गाँव के शमशान घाट पर राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कर दिया गया। बतालीस वर्षीय तेजवंत सिंह पंजाब के फतेहगढ़ में कार्यरत थे और 10 तारीख को छुट्टी काटकर घर से ड्यूटी ज्वाइन करने गए थे। शुक्रवार की सुबह को फतेहगढ़ से उनके घर में फोन आया कि तेजवंत सिंह ने गोली मारकर आत्महत्या कर ली है। अगली न्यूज़ आपकी कि मदर टेरेसा संस्था के जज्बे को सलाम, कोरोना वॉरियर्स और ज़रूरतमंदों की जरूरी सामग्री पहुँचा मदद कर रही संस्था। तो यहाँ की मदर टेरेसा समाज सेवा संस्था के जज्बे को सलाम है। कोविड के खौफ से लोगों के घरों लोग घरों में डटे हैं, कुछ ने बाजार चमकाए हैं और कुछ लूट मचा रहे हैं, पर मदर टेरेसा संस्था कोरोना वॉरियर्स और ज़रूरतमंदों की मदद में जुटी है। शुक्रवार को इस संस्था के अध्यक्ष बबली शर्मा और सहयोगी सुरेशना पटियाल ने हर उस व्यक्ति या संस्थान को कोविड से लड़ने में ज़रूरी सामग्री उपलब्ध करवाई जिनके लिए यह आवश्यक थी। अगली न्यूज़ आपकी कि बिना ऑक्सीजन उद्योगों की साँसें बंद, गगरेट में उत्पादन ठप होने से 23 मई तक कामगारों को छुट्टी, कंपनियों में ताले। तो इंसान में प्राण वायु की कमी कर प्राण निकाल रहे कोरोना वायरस ने अब उद्योगों का गला घोंटना भी शुरू कर दिया है। कोरोना पॉजिटिव मरीजों को बचाने के लिए जो मेडिकल ऑक्सीजन की सारी सप्लाई स्वास्थ्य संस्थानों को निर्धारित कर देने के बाद उद्योगों को जो है ऑक्सीजन की सप्लाई न होने से इसका सीधा असर उत्पादन पर पड़ा है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना मरीज का दूरबीन से निकाला ट्यूमर, सोलन के एमओयू अस्पताल में डॉक्टर विनोद ने किया सफल ऑपरेशन। अगली न्यूज़ आपकी कि आज़ादी के सात दशकों बाद होने जा रहा सड़क की समस्या का हल, ग्रामीणों ने ली राहत की सांस। तो बिलासपुर से न्यूज़ है कि उपमंडल सरकाघाट की ग्राम पंचायत मंझेड़ के गाँव पंगा ले लिए बनने वाली सड़क से गाँव के लोगों के लिए किसी वरदान से कम नहीं होगी, क्योंकि आज़ादी के सात दशकों बाद उनकी समस्याओं का हल होने जा रहा है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोविड के कारण प्रदेश के इस मेडिकल कॉलेज के ब्लड में बैंक में रक्त की कमी। तो हमीरपुर से न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर के मेडिकल कॉलेज के ब्लड बैंक में रक्त की भारी कमी है। ब्लड बैंक में रक्त नहीं मिल पाने के कारण मरीजों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हमीरपुर मेडिकल कॉलेज के एमएस रमेश चौहान की माने तो मेडिकल कॉलेज में प्रतिमाह 150 से 200 यूनिट रक्त की आवश्यकता होती है। कॉलेज के ब्लड बैंक में मात्र बासठ यूनिट रक्त उपलब्ध है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते किसी भी प्रकार के ब्लड कैंपों का आयोजन नहीं हुआ, जिस कारण मेडिकल कॉलेज में रक्त की कमी आई है।
अगली न्यूज़ आपकी कि चंबा में कोरोना से मौतों का सिलसिला जारी, दो और लोगों ने तोड़ा दम। तो चंबा जिला में कोरोना से मौतों का सिलसिला नहीं थम रहा है। कोरोना संक्रमित दो और लोगों की मौत हो गई, इसमें एक महिला व एक पुरुष जो है शामिल है। अगली न्यूज़ आपकी कि चंबा जेल में पहुँचा कोरोना, इकतीस कैदियों समेत इकतालीस संक्रमित। तो जिला कारागार चंबा में भी कोरोना ने दस्तक दे दी है। जेल में अब तक इकतालीस लोग कोरोना वायरस की चपेट में आ चुके हैं। इसमें जो है सजायाफ्ता व विचारधारी कैदियों के अलावा जेल स्टाफ भी शामिल हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि एक ही नाम के दो वैक्सीनेशन केंद्र से असमंजस, एक डोज खराब हो गई। तो दोस्तों अगली जो न्यूज़ है आपकी कि डीसी ऑफिस ऊना में चतुर्थ श्रेणी के पदों पर भर्ती के लिए मूल्यांकन प्रक्रिया स्थगित। तो डीसी ऊना कार्यालय में चतुर्थ श्रेणी के पदों पर होने वाली भर्ती के लिए मूल्यांकन प्रक्रिया जो है स्थगित कर दी गई है। सिरमौर जिले के जिन उम्मीदवारों ने चतुर्थ श्रेणी के पदों पर होने वाली भर्ती के लिए आवेदन किया है, उन्हें सहायक सहायक आयुक्त ऊना डॉक्टर रेखा कुमारी ने अवगत करवाया कि दस्तावेजों के सत्यापन तथा मूल्यांकन की प्रक्रिया सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस व इकतीस मई को निर्धारित की गई थी, लेकिन कोरोना कर्फ्यू व सार्वजनिक परिवहन की सुविधा बंद होने की वजह से इसे आगामी आदेशों तक जो है स्थगित किया जा रहा है। अगली न्यूज़ आपकी कि सिरमौर में ये होगा उचित मूल्य की दुकानें खोलने का समय, सोमवार को रहेंगी बंद। अगली न्यूज़ आपकी कि विश्व प्रसिद्ध प्राचीन लोकतंत्र गाँव मलाना में छत्तीस लोगों ने लगाई कोरोना वैक्सीन। तो दोस्तों ये थी आज 22 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।